Hey guys welcome to ideal techguru मेरा नाम विवेक है। तो गाइस हम आज के इस वीडियो में देखेंगे Bihar Polytechnic का जो रिजल्ट आया है उसके बाद का जो प्रोसेस होता है that means counselling का प्रोसेस, इन सारे चीज़ों का मैं डिस्कस करने वाला हूं कि कैसे आप काउंसलिंग कर सकते हैं, कैसे एडमिशन ले सकते हैं। तो एक ही वीडियो बनेगा, थोड़ा सा लेंथी रहेगा, लेकिन वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि आपको कोई और वीडियो पे जाने का जरूरत नहीं पड़ेगा। तो चलिए सबसे पहले हम आगे अपने कंप्यूटर सिस्टम पे हैं अभी, तो आप ये प्रोसेस अपने फ़ोन पे भी कर सकते हैं, क्रोम या कोई एक ब्राउज़र ओपन करके। तो चलिए सबसे पहले हम एक ब्राउज़र यहाँ से क्रोम ऑन कर लेते हैं। तो जब तक हमारा ब्राउज़र ऑन हो रहा है तो आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा कोई भी अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। यहाँ पे आने के बाद आपको गूगल सर्च कर लेना, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं गूगल सर्च कर लेना, और गूगल के सर्च बार में जो बिहार का ऑफिशियल वेबसाइट है, यानी कि पॉलिटेक्निक के लिए या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए हम यहाँ पे फिलअप करते हैं उसके लिए, तो वो सर्च कर लेना। चलिए वो मैं बता देता हूँ आपको। तो सर्च करना है यहाँ पे B C E C B और यहाँ पे इंटर कर देना। ओके, तो जैसे इंटर करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारा साइट है, तो यहाँ पे आपको पहला नंबर का जो साइट दिख रहा है ये ऑफिशियल साइट है, तो इसको यहाँ पे आपको ओपन करना है, ध्यान से आप देख लीजिए। बाकी आपको कोई भी दिक्कत होता है तो नीचे मैं आपको व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा, अपना प्रॉब्लम Comment कीजिए या हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप पे। तो यहाँ पे ये प्रोसेस है। ओके, अब यहाँ से हमको आगे का प्रोसेस पता करना है। तो देखिए सबसे पहले तो हम बता दें कि रिजल्ट तो I think कि सारे बंदा देख लिया होगा, किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा, सब रिजल्ट अपना चेक कर लिया होगा। रिजल्ट के बाद जो होता है काउंसलिंग करना पड़ता है कि आप कौन से, मतलब आपको कॉलेज का ऑप्शन दिया जाता है वहाँ पे, और कोई एक कॉलेज में आपको एडमिशन होता है। तो देखिए काउंसलिंग में बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि आपका रैंक क्या क्या है, आपका रैंक कितना आया है, जनरल या ओबीसी या कोई विकलांग कोटा से, तो उनका रैंक भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। अब ये कैसे पता करें कि रैंक के हिसाब से हमको कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये भी तो इम्पोर्टेंट है। तो हम ये चीज़ जो है पिछले 2019 के रैंक के हिसाब से हम यहाँ पे अंदाज़ा लगाएंगे कि क्या हमको जो है रैंक मिलेगा, जितना हमारा रैंक है उसमें एडमिशन हो पाएगा कि नहीं। तो पिछले रैंक के हिसाब से हम सारा कुछ वन बाय वन स्टेप देखेंगे। तो चलिए हम चलेंगे, वो चीज़ हम लास्ट में बताएंगे। अपना रैंक बताने से मैं आपको बता दूंगा कि आपका जो रैंक आया है उससे एडमिशन हो सकता है कि नहीं, आप खुद भी ये पता कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं काउंसलिंग के लिए हम ऑनलाइन आवेदन कैसे करें। तो अभी तो इसने रिजल्ट दिया है, तो यहाँ पे आपको किसी तरह का अभी काउंसलिंग यहाँ पे अवेलेबल नहीं है, लेकिन हाँ दो से तीन दिन में ऐसा आ रहा है कि यहाँ पे काउंसलिंग का ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे ही काउंसलिंग का ऑप्शन आएगा यहाँ पे आपको एक लिंक का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर मैं जब भी आएगा तो आपको प्रॉपर वीडियो बता दूंगा। इसलिए चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करके और बेल आइकन को दबा के रखिए ताकि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन उस चीज़ का मिल जाए। चलिए हम यहाँ पे एक चीज़ और बात कर लेते हैं कि ओवरऑल बिहार में गवर्नमेंट कॉलेज कितना है पॉलिटेक्निक का। तो इसके लिए आपको आना है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म में, और यहाँ पे इलेवन नंबर में जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन पोर्टल, इस पे आपको क्लिक करना है। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट पे ले जाएगा जो Bihar Polytechnic का ऑफिशियल वेबसाइट है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हमारे नेट जो है स्लो काम कर रहा है, बाकी चलिए इसको हम ओपन होने दे रहे हैं। ओके, यहाँ पे ओपन होने के बाद आपको इसमें सबसे पहला नंबर का ऑप्शन दिख रहा है इन्फॉर्मेशन का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे एक पीडीएफ आपको यहाँ पे दिखेगा, तो इस पीडीएफ को यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है थोड़ा सा। ओके, तो चलिए हम डाउनलोड होने के बाद then हम फिर मिलते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो है पीडीएफ जो है डाउनलोड हो गया। तो इस पीडीएफ में आप देख सकते हैं थर्टी सेवन पेजेज है। तो सबसे पहले आप यहाँ पे ऊपर का देख लीजिए डिप्लोमा का है, तो वन बाय वन आपको या इसमें सारा कुछ पढ़ लेना है, सारा कुछ यहाँ पे क्लियर हो जाएगा कि क्या कैसे है, कैसे प्रोसेस करना है, सारा कुछ इसमें बताया गया है। तो हमको जाना है पेज नंबर सिक्सटीन पे, तो ध्यान से पेज नंबर सिक्सटीन पे हम चलते हैं, वहाँ पे हमारा मेन काम होने वाला है। तो चलिए हम चलते हैं पेज नंबर सिक्सटीन की ओर। तो यहाँ पे हम आप देख रहे हैं कि पेज नंबर मेरा सिक्सटीन यहाँ पे आ गया है। तो इसमें जो है आपको क्या दिखाया गया है, संस्था का नाम दिखाया गया है, जो भी Bihar में जो भी Bihar में गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज है वो दिखाया गया है। साथ ही वहाँ पे कौन-कौन से सब्जेक्ट का पढ़ाई होता है तो वो दिखाया गया है। और साथ ही यहाँ पे कितने सीट हैं, सैनिक कोटा का कितना सीट है, उसके साथ साथ अतिरिक्त जो है कितने सीटें हैं यहाँ पे आप देख देख सकते हैं। तो यहाँ पे ये सबसे पहला हमारा कॉलेज हो जाएगा, मतलब जिस भी संस्था में हम एडमिशन करना चाहते हैं। तो हमको नीचे सबसे आ जाना है। ओके, नीचे हम यहाँ तक आएंगे। ओवरऑल 44 जो है कॉलेजेज है पॉलिटेक्निक का, हम यहाँ पे गवर्नमेंट का बात कर रहे हैं, प्राइवेट का नहीं। और यहाँ पे जो कुल सीटें जो है इतना है, आप ओवरऑल ग्यारह हज़ार तीन सौ साठ है। और जो है सैनिक कोटा से, यानी जिनके सैनिक कोटा के थ्रू कोई बच्चे जाते हैं तो उनका सीट है एक सौ बिरानवे और अन्य से है पाँच सौ अंठावन। बाकी आप नोट में जितना चीज़ है वो देख सकते हैं। तो ये ओवरऑल हमारे पास इतना सीट अवेलेबल है। अब बात करते हैं कि अब सीट तो है, अब हमको रैंक जो मिला उस रैंक के हिसाब से क्या हमको इसमें एडमिशन हो पाएगा। तो हम चलेंगे 2019 के एडमिशन और उनके कटअप के हिसाब से, क्योंकि अभी तक कटअप कोई निकला नहीं है 2020 का। जब आएगा तो मैं आपको प्रोसेस सारा बता दूंगा। ओके, तो 2019 का कटअप देखने के लिए आपको गूगल में सिंपली सर्च करना है info A info I N F O. आप यहाँ पे स्पेलिंग देख सकते हैं, सारा मैंने यहाँ पे आपको दिखा दिया, जूम करके आप देख सकते हैं। ओके, तो आपको सर्च करना है info A V I Bihar polytechnic first counselling all colleges cut off 2019। तो ऐसा कुछ इन्फॉर्मेशन आपके सामने आएगा। तो आपको थोड़ा नीचे आना है। पहला नंबर का जो यहाँ पे आप देख सकते हैं, तो इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो ये वेबसाइट आपके सामने आएगा, इसमें आपको थोड़ा नीचे आना है। ओके, तो यहाँ पे सबसे पहले तो यहाँ पे ये एक्सेप्ट किया गया है इस वेबसाइट के द्वारा, या इस आप समझिए कि इतना इतना कटअप रहेगा then मिलेगा। तो ये तो हम बात नहीं करेंगे, लेकिन 2019 का कटअप चेक करने के लिए हम नीचे आएंगे और ये हमारा हो गया 2019 का कटअप। तो सबसे पहले यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम है, उसमें सिविल इंजीनियरिंग का कटअप जो है कितना गया है, you are मतलब जनरल का पचपन तिरपन सौ चौदह से शुरू हुआ है, ठीक। इलेक्ट्रिकल का कटअप इतने से शुरू हुआ है, इस तरह से यहाँ पे दिया हुआ है, सारे मैकेनिकल का भी कटअप दिया हुआ है। तो यहाँ पे आप वन बाय वन इंस्टीट्यूट का देख सकते हैं, उस हिसाब से आप अनुमान लगा लीजिए कि आपका कौन से कॉलेज में कटअप जा सकता है या आपको कटअप मिलेगा या नहीं मिलेगा। यहाँ पे वन बाय वन दिया हुआ है, तो आप Comment करके बताइएगा कि क्या आप यहाँ पे आप Comment करके बताइएगा कि आपका कटअप कितना है, आप कितना कितना कटअप आपको रैंक मिला है, उस हिसाब से यहाँ पे आप सारा प्रोसेस देख सकते हैं। तो चलिए हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बता देंगे कि कैसे आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं काउंसलिंग के लिए, then हम आगे का प्रोसेस हम उसी वीडियो में देख लेंगे। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना कटअप जरूर बताइएगा Comment करके, साथ ही कोई दिक्कत हो तो सोशल मीडिया पे पूछना ना भूलिएगा। चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए मुझे दीजिए थोड़ा सा समय।